This is Puru JANUTHARIA. ये वीडियो जो है वो ग्लैंड्स का पार्ट टू है, ठीक है। पार्ट वन में अपन ने पीनियल ग्लैंड तक अपने डिस्कस कर लिया था, ठीक है, पीनियल ग्लैंड तक डिस्कस कर ली। तो उसके बाद आज अपन डिस्कस करेंगे पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, इसके पार्ट्स एंड अदर्स, ठीक है। और इसको जो कराने का मेन पर्सपेक्टिव है वो है DSSSB TGT natural science, okay. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, हाइपोफाइसिस भी बोला जाता है इसे। Located below the hypothalamus in sella turcica cavity made by sphenoid bone of cranium. तो मतलब ये कपाल की स्पिनॉइड हड्डी जो होती है उसमें गुहा होती है, सेल टर्सिका, ठीक है, सेल टर्सिका उसमें स्थित होती है, ठीक है। आगे इसका वेट होता है वो 0.6 ग्राम, ठीक है, मटर की साइज की होती है, pea sized. It is also known as master gland, ठीक है, इसे मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। It is made up of two lobes, यह दो लोब से मिलके बनी होती है। पहला लोब होता है एंटीरियर लोब, दूसरा होता है पोस्टीरियर लोब, अग्रपाली पश्चपाली, ठीक है, ठीक है। एंटीरियर लोब जो है वो कौन-कौन से हार्मोन सीक्रेट करते हैं, तो ये करते हैं S T H somatotrophic hormone, G T H gonadotrophic hormone, A C T H adrenocorticotrophic hormone, T S H thyroid stimulating hormone, L T H luteinizing hormone और M S H melanocyte stimulating hormone. अगर पोस्टीरियर लोब की बात की जाए तो ये दो वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन, ठीक है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, S T H, G T H, A C T H, T S H, L T H और एम एस एच, ये जो है वो छह तरह के ये हार्मोन पोस्टीरियर लोब में वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन, ये दो तरह के, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं एंटीरियर लोब अग्रपाली, तो इसके बारे में थोड़ा सा कि इसकी क्या विशेषता है या फिर या जो भी, तो यह पीयूष ग्रंथि जो होती है या जो मास्टर ग्लैंड है या जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसका 3/4 हिस्सा बनाती है, ठीक है, इतनी बड़ी होती है। अगर चार हिस्सों में बांटा जाए तो तीन हिस्से तो एंटीरियर लोब के होते हैं, बचा एक हिस्सा यानी 25% वो पश्चपाली का या पोस्टीरियर लोब का होता है। It is controlled by hypothalamus, तो ये जो होती है वो हाइपोथैलेमस द्वारा कंट्रोल होती है, ठीक है। देखते हैं इस भाग से स्रावित हार्मोन के स्राव को हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है, हाँ बिल्कुल, अधोलिखित हार्मोन इस भाग से स्रावित होते हैं, ठीक है, उनको डिटेल से देख लेते हैं एक बार। पहला है S T H somatotrophic hormone, यह शरीर की वृद्धि के लिए विशेषतः हड्डियों की वृद्धि को नियंत्रित करता है, ठीक है। एस टी एच का काम क्या है, ग्रोथ करता है, लेकिन मेनली हड्डियों की ग्रोथ को कंट्रोल करता है, ठीक है। इससे डिजीज कौन कौन सी होती है, अगर कम सीक्रेट होगा, हाइपोसिक्रेशन से क्या होगा, ड्वार्फिज्म होगा, बौना रह जाएगा आदमी, ठीक है। अगर कम सीक्रेट होगा, हाइपोसिक्रेशन होगा तो ड्वार्फिज्म होगा, आदमी बौना रह जाएगा। लेकिन अगर हाइपो हाइपर सीक्रेशन होगा तो हाइपर सीक्रेशन कंडीशन अधिक स्रावण, तो अधिक स्रावण से क्या होगा, जिजांटिज्म हो जाएगा। जिजांटिज्म का मतलब भीम का है, और आदमी एकदम ऐसा हो जाएगा खली की तरह, ठीक है।
एकदम बड़ा। और एक होता है एक्रोमेगेली। एक्रोमेगेली मतलब एक्चुअली चलो आगे देखते हैं, एक्रोमेगेली का मतलब होता है, इसमें दे भी रखा है। अगला है एक्रोमेगेली, वृद्धि के बाद ग्रोथ हार्मोन की अधिकता से गोरिल्ला के समान कुरूप भीम का है, ठीक है, डिसअप्रोप्रिएट जियांट व्यक्ति बनते हैं। एक्चुअली क्या एक एज के बाद हड्डी जो है उनकी लंबाई वगैरह में तो बढ़, कोई ग्रोथ होती नहीं है, तो कहीं भी रैंडम ग्रोथ हो जाती है, हाथ पांव चेहरे के कुछ भाग में, जबड़े एक्सेट्रा, और लंबाई नहीं बढ़ती तो हड्डियों की मोटाई बढ़ने लगती है, ठीक है, वो हो गया एक्रोमेगेली, ठीक है। अगला है जीटीएच, गोनेडोट्रोपिक हार्मोन। ये हार्मोन नर में वृषण एवं मादा में अंडाशयों को उत्तेजित करते हैं, ठीक है। गोनेड्स नाम से हो गया ना, गोनेड्स, गोनेड्स मतलब जनन अंगों पर कार्य करेंगे, ठीक है। ये लैंगिक परिपक्वता तथा लैंगिक कार्यों की पूर्णता के लिए अति आवश्यक है, ठीक है। लैंगिक कार्य की परिपक्वता जो है वो इन्हीं के ऊपर डिपेंड है, ठीक है, ये कंट्रोल करते हैं उसको, और लैंगिक कार्यों की पूर्णता को भी ये कंट्रोल करते हैं, ठीक है। इसमें होता है पहला F S H, follicle stimulation hormone, ठीक है। तो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन या स्टिमुलेशन हार्मोन, इसमें क्या होता है, ये नर में शुक्राणुओं तथा शुक्राणु जनन नलिकाओं का निर्माण एफएसएच के द्वारा प्रेरित होता है, ठीक है। जो मेल्स जो होते हैं वो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है उसके द्वारा ही कंट्रोल होता है, ठीक है। जो मेल्स में जो स्पर्म्स होते हैं, ठीक है, और स्पर्मेटोसाइट्स होती हैं, जो नलिकाएं होती हैं उससे रिलेटेड, वो सारी जो हैं वो सब एफएसएच के द्वारा कंट्रोल होते हैं। यह मादा में अंडाशयों के फॉलिकल्स की वृद्धि तथा अंडों के निर्माण को प्रोत्साहित करता है, ठीक है। फीमेल्स में क्या करेगा, फॉलिकल्स जो होती है उनकी ग्रोथ को, ठीक है, और अंडे को फॉर्मेशन, उनके निर्माण को प्रेरित करता है, और मादा हार्मोन एस्ट्रोजन के स्राव को प्रेरित करता है, ठीक है। ये क्या करेगा, स्टिमुलेट करेगा एस्ट्रोजन हार्मोन के सिक्रेशन को, एफएसएच। अगला होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ठीक है, एलएच। तो नर में ल्यूटिन प्रेरक हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन वर्ष वृषण की अंतराल कोशिकाएं, इंटीरियल जो सेल्स होती है ना, इंटरस्टिशियल सेल्स सॉरी है ना, या लीडिंग की कोशिकाओं को टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन के स्राव के लिए प्रेरित करता है, ठीक है। जो मेल जो है उसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कैसा सीक्रेट होगा, तो ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन है, ल्यूटिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है वो वृषण की इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है, इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है, अंतराल कोशिकाएं या फिर लेडिंग की कोशिकाएं जो होती है उनके द्वारा सीक्रेशन करवाया जाता है, ठीक है। ठीक है, it stimulates Leydig cells by testis to secrete testosterone hormone, ठीक है।
द्वितीयक लैंगिक लक्षण है, ठीक है। स्त्रियों में यह हार्मोन थीका इंटरना कोशिकाओं को एस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्टेरोन नामक हार्मोन के स्राव के लिए प्रेरित करता है, ठीक है। थीका इंटरना जो कोशिकाएं होती है उससे एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन नामक जो हार्मोन है वो साबित करने के लिए स्टिमुलेट करेगा। डिजीज़ की बात की जाए तो मादा में एल एच तथा एफ एस एच की कमी पर अंडाशय का आकार क्षीण हो जाता है, फॉलिकल्स नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। नर में इसकी कमी से जनन तंत्र विनष्ट हो जाता है, वृषण अनियमित आकार के हो जाते हैं और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो होती है या नलिकाएं जो होती है वो नष्ट हो जाती हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, अंडाशय के क्षीण हो गया फीमेल्स में और फॉलिकल्स डिस्ट्रॉयड, ठीक है। अगर मेल की बात की तो वृषण अनियमित आकार का, ठीक है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। अगला है A C T H, adrenocorticotrophic hormone, ठीक है, तीसरा है ये, F S H L H ये खत्म हो गया यहीं पे, ठीक है। उसके बाद it controls hormones produced by cortex part of adrenal gland, ठीक है। तो एड्रिनल ग्लैंड के कॉर्टेक्स पार्ट से जो हार्मोन प्रोड्यूस्ड होते हैं उनको कंट्रोल करता है A C T H, adrenocorticotrophic hormone. ये एड्रिनल ग्रंथि के कॉर्टिकल भाग से हार्मोन के श्रावण को प्रभावित करता है। इसकी कमी के कारण एड्रिनल ग्रंथि विनष्ट हो जाती है, ठीक है। अगर इसकी कमी होगी तो adrenal gland will be destroyed, तथा इसकी अधिकता से कॉर्टेक्स की वृद्धि अधिक हो जाती है, और अगर इसकी अधिकता होती है, हाइपर होता है, तो क्या होगा, कॉर्टेक्स की वृद्धि ज़्यादा हो जाएगी। अगला है T S H, thyroid stimulating hormone, ठीक है। ये क्या है, ग्लाइकोप्रोटीन है एक तरह का, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन है। It control thyroid gland, तो ये जो है वो थायराइड ग्लैंड को कंट्रोल करता है, उसकी वृद्धि एवं श्रावण प्रक्रिया जो है उनको प्रेरित करता है। ये थायराइड ग्रंथि की वृद्धि एवं श्रावण क्रिया को प्रेरित करता है। अगला है ल्यू एल टी एच, ठीक है, ल्यूटियोट्रॉफिक हार्मोन, ये है, इसे लैक्टोजेनिक हार्मोन एवं प्रोलैक्टिन भी कहा जाता है। यह हार्मोन गर्भित मादा में दुग्ध निर्माण एवं स्राव को प्रेरित करता है। यह कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की स्राव को प्रेरित करता है, ठीक है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन कहाँ से सीक्रेट होगा, कार्पस ल्यूटियम से, तो ये जो है उसके स्राव को भी कंट्रोल करता है, स्टिमुलेट करता है। इसकी कमी से मादा में दुग्ध निर्माण नहीं होता है। हाँ बिल्कुल, अगर इसकी कमी होगी, ठीक है, prolactin is responsible for the milk formation, अगर ये ही नहीं होगा तो मिल्क फॉर्मेशन नहीं होगा। अगला है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन। यह हार्मोन त्वचा की कोशिकाओं में मेलेनिन रंग के कणों को फैलाकर त्वचा के रंग को गहरा करता है, ठीक है। एक्चुअली क्या है, अपनी स्किन का जो कलर होता है डार्क होता है, लाइट होता है, वो मेलेनिन के कारण होता है। किसी में कम जमाव है तो वो आदमी गोरा रहेगा, ज़्यादा जमाव है तो वो काला रहेगा। तो ये हार्मोन त्वचा की कोशिकाओं में मेलेनिन रंग के कणों को फैलाकर त्वचा के रंग को गहरा करता है, ठीक है।
आगे देखते हैं posterior lobe, it produced vasopressin and oxytocin hormone, ठीक है। ये हार्मोन जो है वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन होते हैं, मतलब नाम इनके। पहला vasopressin, also known as anti diuretic hormone. Anti diuretic hormone का मतलब क्या होता है? ये हार्मोन जो है अपनी टॉयलेट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन। यह वृक्क या किडनी की वाहिनियों एवं कोशिकाओं में जल के अवशोषण को नियंत्रित करता है, बिल्कुल, और जल अवशोषण को बढ़ाकर मूत्र के आयतन को कम करता है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो होता है। अगर ये एंटी डायूरेटिक हार्मोन कम होगा या ज़्यादा होगा, उसी से डिपेंड करता है हमें टॉयलेट जल्दी लगना, ज़्यादा लगना, कम लगना, ठीक है। इसी कारण इसे मूत्ररोधी या एंटी डायूरेटिक हार्मोन कहा जाता है। इसकी कमी होने पर मूत्र के साथ पानी की अधिक मात्रा निकलने लगती है, जिससे मूत्र पतला एवं रक्त गाढ़ा हो जाता है। इससे रुधिर दाब भी कम हो जाता है। इस रोग को डायूरेसिस कॉमा डायबिटीज इंसिपिडस कहते हैं, ठीक है। जब चाय वगैरह भी पीते हैं अपन तो क्या होता है, टॉयलेट जल्दी लगता है, तो ये क्या एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो उसकी कमी हो जाती है, ठीक है। इसके अधिक होने पर मूत्र गाढ़ा एवं रुधिर पतला हो जाता है तथा रक्त दाब बढ़ जाता है, ठीक है। अगला है ऑक्सीटोसिन या पिटोसिन, ठीक है। It expands the pelvic girdle of female during delivery process, ठीक है। तो जब डिलीवरी होती है फीमेल की तो उस टाइम क्या करता है, ये पेल्विक गिर्डल रीजन को बढ़ा देता है, ठीक है। यह प्रसव के दौरान गर्भाशय के फैलने तथा प्रसव के पश्चात गर्भाशय के सिकुड़ने को प्रेरित करता है, ओके। भाई बहुत ज़रूरी है ना ये, नहीं तो भाई बेबी कैसे वो करेगा, बर्थ करेगा, कैसे उसका जन्म होगा, ठीक है। यह स्तनधारियों में दुग्ध स्राव को प्रेरित करता है, बिल्कुल जितने भी मैमल्स होते हैं उनमें दुग्ध स्राव को जो है यही प्रेरित करता है, oxytocin. It stimulates milk secretion, बिल्कुल बर्थ हार्मोन है ये, बिल्कुल बर्थ हार्मोन के नाम से, ठीक है। लव हार्मोन भी है, बॉन्ड सोशली, ठीक है, लव हार्मोन भी ऑक्सीटोसिन को। Manufactured oxytocin is given to induce labour, ठीक है, if not started naturally, अगर ये नेचुरली नहीं बन रहा है तो बाहर से दिया जाता है। Promote movement of milk into breast, ठीक है। In male play role in sperm movement, ठीक है। आगे देखते हैं एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन होते हैं, एक्ट एज कैटलिस्ट, उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं, not affected by as, ये उम्र के साथ अफेक्टेड नहीं होते हैं, ठीक है। एंजाइम्स क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं, एक्ट एज कैटलिस्ट, कैटलिस्ट की तरह कार्य करते हैं और not affected by as, और ये एज से अफेक्ट नहीं हो से होते हैं।
हार्मोन्स की बात की जाए तो ये मैसेंजर्स होते हैं, ठीक है, that triggered various function in the body. तो ठीक है, ये बहुत सारे फंक्शंस करते हैं अपनी बॉडी में, ठीक है। ये प्रोटीन भी होते हैं, ये अमीनो एसिड भी होते हैं, ये स्टीरॉयड भी होते हैं और ये अफेक्टेड बाई एज होते हैं, ठीक है। उम्र के साथ ये अफेक्ट करते हैं, ठीक है। ज़्यादा उम्र हो जाएगी तो कम इफेक्टिव हो जाएंगे, कम इफेक्टिव, कम सीक्रेट हो रहे हैं तो वो दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो enzyme only protein, hormones protein, amino acids and steroids. Enzymes use as a catalyst, act as a catalyst, not affected by age, but hormones that triggers various function in the body and affected by age. Okay, ठीक है, फिलहाल के लिए ही इतना ही। आगे की चर्चा अपन आगे की वीडियो में करेंगे। Thank you.